नमस्कार, मैं रतन सेन भारती। आज हम बात करेंगे एक दिसंबर से होने वाले बदलाव के बारे में। बदलाव हमारे और आपके जीवन का एक हिस्सा है। ऐसे में हमें अपने जीवन में होने वाले सभी बदलावों पर विचार करने की ज़रूरत है। अमूमन लोग करते भी हैं। एक दिसंबर 2022 से आपके जीवन से जुड़े हुए कई नियमों में बदलाव होने वाला है। ऐसे में आप अपने काम को 30 नवंबर तक जरूर निपटा लें, जिससे कि अगले महीने में आपको कोई ज़्यादा परेशानी का सामना न करना पड़े। सर्टिफिकेट जमा करें, नहीं तो रुक जाएगा पेंशन। एक दिसंबर से होने वाले बदलाव में यह बताया जा रहा है कि केंद्र सरकार और राज्य सरकार में पेंशन पाने वाले अभ्यर्थियों को हर साल लाइफ सर्टिफिकेट जमा करना होता है। ऐसे में इस साल पेंशनर्स के लिए जीवन प्रमाण पत्र जमा करने की आखिरी तारीख 30 नवंबर निर्धारित की गई है। ऐसे में अगर उन्होंने इस महीने के अंत तक, यानी कि नवंबर के आखिरी महीने तक अगर आपने अपना जीवन प्रमाण पत्र जमा नहीं किया तो एक दिसंबर से परेशानी बढ़ सकती है। हो सकता है आपका पेंशन रोका भी जा सकता है। ऐसे में पेंशनर को चाहिए कि वे तय समय पर अपना सर्टिफिकेट जमा कर दें। सीएनजी पीएनजी की कीमतों में होगा बदलाव। आपको बता दें कि देश में महीने की पहली तारीख को पेट्रोलियम पदार्थों की कीमतों में बदलाव होता है। ऐसे में बताया यह भी जा रहा है कि दिसंबर महीने के पहले दिन में घरेलू रसोई गैस के दाम में कमी हो सकती है। हालांकि इसके पीछे जो तर्क दिया जा रहा है उसमें यह बताया गया है कि अक्टूबर महीने के आंकड़ों में खुदरा महंगाई दर में नरमी के संकेत मिले हैं, जिसके बाद से यह उम्मीद की जा रही है कि एलपीजी और पीएनजी के दामों में कटौती हो सकती है। हालांकि यह तो दिसंबर महीने की पहली तारीख को ही पता चल पाएगा कि इसमें कितना बदलाव देखने को मिल सकता है। ट्रेनों के टाइम टेबल में हो सकता है बदलाव। बता दें कि दिसंबर महीने में सर्दियों की शुरुआत हो जाती है। ऐसे में उत्तर भारत के ज़्यादातर राज्यों में कोहरे जैसे हालात देखने को मिलते हैं। कई बार तो स्थिति यह होती है कि 10 से 15 दिनों तक सूरज की रोशनी ज़मीन पर भी नहीं आ पाती है। ऐसे में ट्रेनों के संचालन में एक बड़ी समस्या कोहरा सामने आता है। ऐसे में अब कहा जा रहा है कि दिसंबर महीने में रेलवे बोर्ड अपने समय सारणी में बदलाव करने वाला है। ऐसे में यह भी कहा जा रहा है कि ट्रेनों के समय सारणी में जो बदलाव होने वाला है वह एक दिसंबर से प्रभावी हो सकता है। हालांकि अभी से कई ट्रेनों को ठंड को ध्यान में रखते हुए रद्द कर दिया गया है। ऐसे में अगर आप अगले महीने यानी कि दिसंबर में यात्रा करने वाले हैं तो एक बार जरूर अपने ट्रेन के शेड्यूल को चेक कर लें। दिसंबर महीने में छः दिन बंद रहेंगे बैंक। दिसंबर महीने में इस बार पूरे देश में छः दिनों तक बैंक बंद रहने वाला है। हालांकि पूरे देश की अगर हम बात कर लें तो दिसंबर महीने में कुल तेरह दिन बैंक बंद रहने वाला है। इन तेरह दिनों में क्षेत्रों के हिसाब से लोगों को छुट्टी मिलने वाली है। वैसे अगर हम पूरे देश की छुट्टियों का जिक्र कर लें तो इसमें दूसरे और चौथे शनिवार के अलावा रविवार की छुट्टियों को जोड़ा जाए तो चार दिसंबर को रविवार है तो वहीं पर 10 को भी दूसरा शनिवार है, ग्यारह को रविवार, 18 को फिर से रविवार, 25 तारीख को रविवार है और इस दिन क्रिसमस भी है और 31 दिसंबर को चौथा शनिवार है। तो इस हिसाब से इस बार दिसंबर महीने में पूरे देश में कुल छः दिनों तक बैंक बंद रहने वाला है। ऐसे में अगर दिसंबर महीने में आपका बैंक से जुड़ा हुआ कोई ज़रूरी काम है तो उसे आप अपने तारीखों के हिसाब से ज़रूर निपटा लें, क्योंकि इस बार पूरे देश के हिसाब से देखें तो तेरह दिन बैंक बंद रहने वाला है। अगर हम क्षेत्रों के हिसाब से देखें तो छः दिन जो है वो बंद रहेगा, क्योंकि राज्यों में जो है छुट्टियां अपने अपने हिसाब से निर्धारित की जाती है। तो इस हिसाब से जो है पूरे देश में अमूमन छः दिन बैंक बंद रहने वाले हैं। तो ये थी एक दिसंबर से होने वाले बदलावों से जुड़ी हुई खबर। बिहार और बिहार से जुड़ी हुई और भी ऐसे खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।